हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? तो बेटा हमारे अंतिम युद्ध सीरीज में आज बात कर रहे हैं PYQs from the chapter biotechnology principle and processes. ठीक है बच्चों, तो विदाउट डिले let's start. देखो बेटा, ये मैंने आपके लिए एक बहुत बहुत सीरियस अटेम्प्ट स्टार्ट किया है कि आप फुल मार्क्स स्कोर कर सकें। तो पहला क्वेश्चन है, how a cell is made competent in biotechnology experiment. जब हम जेनेटिक इंजीनियरिंग के एक्सपेरिमेंट करते हैं, biotechnology के एक्सपेरिमेंट करते हैं, तो सेल को कैसे कॉम्पिटेंट बनाया जाता है। देखिए बेटा, बहुत सिंपल सी बात है, जो हमारा डीएनए मॉलिक्यूल है वो होता है हाइड्रोफिलिक। हाइड्रोफिलिक का मतलब वाटर लविंग, राइट। तो ये पास नहीं कर सकता हमारी सेल मेम्ब्रेन को, तो जब तक सेल इसको नहीं ले पाएंगी तब तक कोई सेंस नहीं रहेगा ना। तो सेल्स को अप्रोप्रिएट ट्रीटमेंट दिया जाता है, चाहे वो अगर प्लांट सेल की बात है तो सेलुलेज एंजाइम के साथ उसको ट्रीट किया जाएगा, अगर फंगल सेल है तो उसको चिटिनेज या जिसको हम फंगल सेलुलोज कहते हैं उसके साथ उसका ट्रीटमेंट किया जाता है, जिससे वो ईजिली सेल की मेम्ब्रेन में इंटीग्रेट कर सके और वहाँ पर एंटर कर सके। Clear to everyone? चलिए दूसरा क्वेश्चन है, what is the role of biolistic gun. इसको हम जीन गन भी कहते हैं बेटा, तो उसका क्या यूज होता है? 2016 का क्वेश्चन है। देखिए बेटा, जीन गन या बायोलिस्टिक गन जो है, इसका मैंने एक शॉर्ट भी डाला हुआ है अपने चैनल पर, आप वो भी देख सकते हैं। जो फॉरेन डीएनए है उसको इंट्रोड्यूस करवाने के लिए होस्ट प्लांट सेल में उसको हाई स्पीड की गोल्ड या टंगस्टन कोटेड माइक्रो पार्टिकल के साथ उसको बम्बार्ड करवाया जाता है हमारे डीएनए मॉलिक्यूल को, और इसी को क्या कहते हैं, जीन गन या बायोलिस्टिक गन। यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे प्रेशराइज एयर है या गैस चैम्बर है, ये प्लास्टिक बुलेट है, ये गोल्ड बीड्स हैं जिनके ऊपर डीएनए हमारा लगा हुआ है, और ये एक मार्कर है, एक तरह से एक ऐसा प्लेस है जहाँ पे स्टॉप प्लेट जिसको कहा जाता है, और ये पूरा का पूरा एरिया जो लास्ट वाला जो एरिया है बेटा, ये वैक्यूम होता है। ठीक है, अब यहाँ पे हमारा जो है डिश है, यहाँ पे कैलस है, कैलस का है अनऑर्गेनाइज्ड मास होता है सेल्स का, अनऑर्गेनाइज्ड मास ऑफ सेल्स। ठीक है, तो यहाँ पे इसको डीएनए को बम्बार्ड किया जाता है जिससे सेल में वो एंटर कर जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन इज, तीन स्टेप बताने हैं बेटा आपको जो फॉर्मेशन में हेल्प करते हैं। किसकी फॉर्मेशन में हेल्प करते हैं? Recombinant DNA using enzyme Eco R one, E coli R one. देखिए रिपीटेड क्वेश्चन है, दो साल लगातार आया ये। देखिए तीन सिंपल से स्टेप है हमारे पास, सिंपल सी सीक्वेंस है G A A T T C, ठीक है, और इसकी कॉम्प्लीमेंट्री सीक्वेंस क्या होगी? इसकी कॉम्प्लीमेंट्री सीक्वेंस बताइए।
ठीक है। अब जो एंजाइम है, जो रेस्ट्रिक्शन एंजाइम है, जिसको हम कटिंग एंजाइम भी कहते हैं, वो सेम साइट पे, स्पेसिफिक साइट पे कट करता है, ठीक है। यहाँ पर आप देख पाइए ये, और इधर इको आर आई वन भी उसको डीएनए मॉलिक्यूल को जी और ए सीक्वेंसेस के बीच में कट कर देता है। क्लियर? पहले, पहली बात क्लियर हो गई कि जी और ए सीक्वेंसेस के बीच में इको आर वाई एन जो हमारी सीक्वेंस थी जी ए ए टी टी सी, उसके ए और जी के बीच में कट कर देता है। Clear to everyone? Now अब DNA fragments sticky end produce कर देता है इस तरह से, जिनको हम कोहेसिव एंड्स भी कहते हैं, ठीक। अब ये कोहेसिव एंड्स प्रोड्यूस हो जाते हैं एंड इनकी ज्वाइनिंग हो जाती है फिर डीएनए लाइगेज एंजाइम के हेल्प से। तो डीएनए लाइगेज इसको ज्वाइन करने वाले का काम कर देता है और इस तरह से हमारा रिकॉम्बिनेंट डीएनए बन जाता है by action of restriction endonuclease enzyme Eco R I. तो पहले कटिंग हुई, स्टिकी एंड प्रोड्यूस हुए और उसकी रिजॉइनिंग हो गई by DNA ligase enzyme. Clear to everyone? चलिए बेटा इसको बता देता हूँ स्टेप वाइज में। So Eco R I restriction endonuclease enzyme है जो डीएनए को स्पेसिफिक साइट्स पे कट कर देता है। तो जो रिकॉम्बिनेंट डीएनए बने, बनेगा इस एंजाइम की इको आर आई वन की एक्टिविटी से, उसमें सबसे पहले फर्स्ट स्टेप में इको आर आई रिकॉग्नाइज कर देता है ये सीक्वेंस जो मैंने आपको बताई थी जी ए ए टी टी सी, जो कि डीएनए में प्रेजेंट होती है, और ये जी और ए के बीच में जो नाइट्रोजनस बेसिस हैं जी और ए, ग्वानिन और एडेनिन, उनके बीच में कट कर देता है। दोनों के दोनों स्ट्रैंड को कट करेगा और फॉरेन, फॉरेन डीएनए इंसर्ट हो जाएगा उसी साइट पे, ठीक है। और एंजाइम डीएनए लाइगेज, जिसको मोलिकुलर ग्लू भी हम कहते हैं, वो उसको सील कर देगा, दोनों एंड को जो स्टिकी एंड प्रोड्यूस हुए थे उनको ज्वाइन करवाने का काम कर देगा। तो इन तीन स्टेप में इको आर आई वन की हेल्प से हम रिकॉम्बिनेंट डीएनए ऑब्टेन कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, नहीं मैंने टू नेचुरल क्लोनिंग वेक्टर्स और रीजन बताना है आपको जिसकी वजह से उनको क्लोनिंग वेक्टर की तरह यूज किया जाता है। दो कैरेक्टरिस्टिक बताने हैं इंजीनियर वेक्टर्स का जो उनमें प्रेजेंट होती है। तो सबसे पहले तो दो सबसे कॉमनली यूज जो वेक्टर हैं दैट इज प्लाज्मिड, जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे होगे, एंड बैक्टीरियोफाज। ये दो सबसे कॉमनली यूज वेक्टर हैं। प्लाज्मिड की बात करूं बेटा तो ये डबल स्ट्रैंडेड है, आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे, double double stranded self replicating extra chromosomal structure होती हैं, ठीक है। ये स्मॉल साइज होते हैं तो इजीली यूज किया जाता है। सबसे पहला जो प्लाज्मिड था वो P B R three twenty two था, जो बोलिवर एंड रोड्रिग्स ने बनाया था, रोड्रिगेज। बैक्टीरियोफाज एक ऐसा वायरस होता है जो बैक्टीरिया को इन्फेक्ट कर देता है और उसके अंदर रेप्लिकेट करता है। दो मेन रीजन होते हैं, हेड रीजन होता है जहाँ पे जेनेटिक मटेरियल होगा, और इस टेल रीजन की हेल्प से, बेस की प्लेट की हेल्प से ये होस्ट सेल के साथ अटैच कर जाता है। ठीक है बेटा, तो हेड और टेल दो रीजन होते हैं मेनली। अब हमारे क्वेश्चन पे आते हैं। तो बैक्टीरियोफाज और प्लाज्मिड दो हमारे वेक्टर हो गए जो कॉमनली यूज किए जाते हैं। रीजन क्या है कि उनमें एबिलिटी होती है फास्टर एप्लीकेशन की, बैक्टीरियल सेल में बहुत जल्दी रेप्लिकेट कर जाते हैं। और दो कैरेक्टरिस्टिक जो इंजीनियर्ड या रिकम्बिनेंट वेक्टर्स की होती हैं कि वो फॉरेन डीएनए के साथ बहुत फास्टली, बहुत रैपिडली लिंक कर जाते हैं, ज्वाइन कर जाते हैं, और वहाँ पे सेलेक्टेबल मार्कर्स होते हैं जिनके हेल्प से हम रिकम्बिनेंट और नॉन रिकम्बिनेंट को सेपरेट कर लेते हैं बेटा। रिकम्बिनेंट या जिनको ट्रांसफॉर्मेंट और नॉन ट्रांसफॉर्मेंट भी कहते हैं, उनको सेपरेट करने के लिए भी इसको यूज किया जाता है। इसमें ये एबिलिटी होती है, ये डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं हम दोनों के बीच में। क्लियर? चलें आगे बेटा। कहाँ जहाँ पे भी आपको कंफ्यूजन हो प्लीज़ मैं बार बार आपको हर लेक्चर में कहता हूँ कि कमेंट सेक्शन में पूछ लीजिए। हम हर एफर्ट कर रहे हैं, हम आपके लिए one shot डाल रहे हैं, हमने PYQ डाले हैं, हम हर चैप्टर के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपको बता रहे हैं जिससे कि आप अपना टारगेट अचीव कर सकें। चलिए, process of amplification of gene using PCR technique. ठीक है जी, एम्प्लीफिकेशन का मतलब पहले मैं आपको बता देता हूँ, मल्टीप्लाई कह, कह सकते हो आप, नंबर इंक्रीज करना, मल्टीप्लिकेशन करवाना, ठीक है। और पीसीआर होता है पॉलीमराइज चेन रिएक्शन, ठीक है। आप में से कितनों को पता है पीसीआर टेक्निक किसने डेवलप की थी? अगर पता है तो आप कमेंट सेक्शन में लिखिए, Kary Mullis developed this technique. तीन स्टेप में पूरी प्रोसेस होती है। पहला स्टेप कहलाता है डीनेचुरेशन। बेटा डीनेचुरेशन में क्या होता है, जो डबल स्ट्रैंडेड डीएनए है उसको 95 डिग्री से 98 डिग्री के बीच में हीट करवाया जाता है, जिसकी वजह से उसके जो डीएनए के स्ट्रैंड के हाइड्रोजन बॉन्ड्स हैं वो ब्रेक हो जाते हैं और दोनों डीएनए स्ट्रैंड सेपरेट हो जाते हैं। This is known as denaturation, ठीक है। अब दोनों सेपरेटेड स्ट्रैंड को धीरे धीरे लो टेम्परेचर पे लाया जाता है और थ्री प्राइम एंड पर प्राइमर ऐड किया जाता है। प्राइमर क्या होता है, शॉर्ट न्यूक्लियोटाइड सीक्वेंस होती है जो तीन से आठ बेसेस लंबी होती है और उनको थ्री प्राइम एंड पे दोनों स्ट्रैंड्स पे ऐड कर दिया जाता है। ये प्रोसेस कहलाती है एनिलिंग। अब एनिलिंग जैसे ही होगी, आप आप देख पा रहे हो सेकंड स्टेप में एनिलिंग स्टार्ट हो जाती है, कॉम्प्लीमेंट्री बेस पेयरिंग स्टार्ट हो जाएगी और अब heat stable thermostable enzyme Taq polymerase add किया जाता है। बेटा ये टैक पॉलीमरेज ऑब्टेन किया जाता है थर्मस एक्वेटिकस से, थर्मस एक्वेटिकस से इसको ऑब्टेन किया जाता है। ये हीट स्टेबल है इसलिए हाई टेम्परेचर पे भी अपना काम करता रहेगा और कॉम्प्लीमेंट्री स्ट्रैंड्स की फॉर्मेशन हो जाती है जिसकी वजह से दो नए डीएनए मॉलिक्यूल्स बन जाएंगे। ये प्रोसेस चलती रहेगी जब तक हमें डिजायर्ड अमाउंट जीन का नहीं मिल जाता। ठीक है, बिल्कुल सिंपल सी स्टेप है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए तो पीसीआर वो प्रोसेस है जिसके थ्रू एम्प्लीफिकेशन होती है, जो इंटरेस्ट का जीन है, जो हमारे काम का जीन है, उसको मल्टीप्लाई करवाया जाता है। तीन स्टेप में प्रोसेस होती है और thermostable heat stable enzyme DNA polymerase जो है टैक पॉलीमरेज, जिसको थर्मस एक्वेटिकस से हम ऑब्टेन करते हैं, उसको वाइडली यूज किया जाता है इस पूरी प्रोसेस के लिए। पहला स्टेप मैंने बताया डीएनए 94 से 98 डिग्री सेल्सियस पर जो डबल स्ट्रैंडेड डीएनए उसको हीट किया, जिससे हाइड्रोजन बॉन्ड उसके हो गए ब्रेक, डीएनए के दोनों स्ट्रैंड हो गए सेपरेट, ये डीएनए के स्ट्रैंड हो गए सेपरेट। अब एनिलिंग में क्या करेंगे, प्राइमर ऐड कर देंगे 45 सॉरी फिफ्टी फाइव, फिफ्टी फोर से फिफ्टी फाइव डिग्री सेल्सियस पे ये स्टेप परफॉर्म किया जाता है, जहाँ पे प्राइमर ऐड हो जाता है जो कॉम्प्लीमेंट्री डीएनए सेगमेंट के साथ बाइंड कर जाएगा। And then Taq polymerase enzyme add कर देंगे seventy two seventy three degree Celsius पर, जिससे कि कॉम्प्लीमेंट्री नए स्ट्रैंड्स की फॉर्मेशन हो जाती है। ठीक है बच्चों, बिल्कुल सिंपल सी प्रोसेस है देखने में, लेकिन बहुत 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 इंपॉर्टेंट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। How has the development of bioreactor helped in the biotechnology process 2018? Bioreactor बेटा बड़े बड़े वेसल्स होते हैं, बड़े बड़े बर्तन आप कह सकते हैं, जिनको <clears throat> बायोलॉजिकल प्रोडक्ट्स के प्रोडक्शन, लार्ज स्केल प्रोडक्शन के लिए नॉर्मली यूज किया जाता है। ठीक है बच्चा, तो ये इस तरह से डिजाइन किए जाते हैं जिससे बायोकेमिकल प्रोसेसेस हैं, माइक्रो ऑर्गेनिजम्स को यूज करके, चाहे वो बैक्टीरियल सेल है, फंगल प्लांट या इवन मैमेलियन सेल है, उससे बायोलॉजिकल प्रोडक्ट्स को लार्ज स्केल में प्रोड्यूस किया जा सके। तो क्यों यूज किया जाता है इनको? देखो, देखो एक तो इसमें टेम्परेचर और प्रेशर का रेगुलेटरी सिस्टम होता है, ठीक है, डिफरेंट पैरामीटर्स को सेट कर सकते हैं, पीएच, टेम्परेचर, प्रेशर। ऑटोमेटिक स्टीरर्स होते हैं जो प्रॉपर मिक्सिंग कर देते हैं हमारे मटेरियल की, जो रिक्वायर्ड मटेरियल है। एरिएटर्स होते हैं जिससे ऑक्सीजन की सप्लाई और उसकी पंपिंग और मिक्सिंग इंश्योर की जाती है, और कोई हैंड के थ्रू प्रोसेस नहीं होती, पूरी ऑटोमेटिक प्रोसेस होती है, तो बहुत ज़्यादा एफिशिएंट है और बहुत ज़्यादा सेफ प्रोसेस ही होती है बेटा। ठीक है, जो दो सबसे कॉमन टाइप के बायोरिएक्टर कॉमनली जो यूज़ किए जाते हैं, आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे, आपके एनसीईआरटी में एज इट इज डायग्राम है, दोनों इंपॉर्टेंट डायग्राम है। एक होता है simple stirring type tank reactor, simple stirred tank reactor भी जिसको कहा जाता है, और दूसरा होता है बेटा स्पार्क स्टिर्ड टैंक बायोरिएक्टर, जिसमें स्टेराइल एयर के बबल स्पार्क किए जाते हैं, उनको मिलाया जाता है। इसकी वजह से जो है ये जो है सरफेस एरिया बढ़ जाता है, ऑक्सीजन के ट्रांसफर का एरिया बढ़ जाता है, जो ज़्यादा एफिशिएंटली काम करता है, ऑक्सीजन ज़्यादा इफेक्टिवली ट्रांसफर होती है। ठीक है, देखिए आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे सारी चीज़ें, आयनिक बैलेंस, पीएच कंट्रोल, ठीक है, स्टेरिलाइजेशन हो जाता है यहाँ पे, यहाँ से एयर सप्लाई की जाती है चैम्बर के थ्रू, ठीक है। और ये आप एक तरह से सिंपल से आपने घरों में जो वॉशिंग मशीन देखते हैं उसकी तरह काम करता है ये वाला, टू एंड फ्रो मूवमेंट है ना, left right left right left right. जबकि यहाँ पे जैसे हम पानी में अगर डिटर्जेंट डिटर्जेंट डालते हैं और उसमें प्रेशर से पानी डालते हैं तो उसमें क्या बन जाते हैं, झाग बनना शुरू हो जाते हैं ना, और धीरे धीरे वो झाग ऊपर की तरफ आता चला जाता है, तो टोटल एरिया सरफेस एरिया बढ़ जाता है और बीच में ऑक्सीजन बढ़ जाती है। तो ये इस तरह से काम करता है। तो दोनों के जो बेसिक वर्किंग प्रिंसिपल है वो आपको समझ आ गया होगा, ठीक है। तो ये दो टाइप के बायोरिएक्टर्स की बात हो गई। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। चलिए वही क्वेश्चन दोबारा से आ गया 2018 का, most commonly used bioreactor and describe their working. अभी मैंने आपको दोनों के डायग्राम बताए है ना, दोनों कॉमनली टाइप बायोरिएक्टर्स। अब बात करते हैं वो कैसे काम करते हैं। पहली बात सिंपल स्टिर्ड टैंक बायोरिएक्टर, जिसमें क्या है, रिएक्टर है और मिक्सचर है। देखिए स्टीरर है, विंग और प्रोपेलर है, स्टीरर है, विंग है और प्रोपेलर है, तीन चीजें हैं। ये विंग्स हो गए, ये बीच में प्रोपेलर हो गया, जो उसको घुमाने का काम करेगा। स्टिरर टैंक रिएक्टर होमोजेनाइजेशन की इक्वल मिक्सिंग कर देता है, सॉलिड्स को सस्पेंड कर देता है, गैस और लिक्विड के मिक्सचर को सेपरेट कर देता है, डिस्पर्स कर देता है और लिक्विड को एरिएट कर देता है, उसमें ऑक्सीजन मिक्स कर देता है, जिससे हीट एक्सचेंज भी इफेक्टिवली हो जाती है। ठीक है, तो ये जो मेन फंक्शंस हैं जो बायोरिएक्टर की वर्किंग को शो करते हैं। अलग अलग टाइप के बायोरिएक्टर्स होते हैं, साइज के हिसाब से, नंबर ऑफ इम्पेलर्स के हिसाब से, लोकेशन के हिसाब से। तो ये जो फंक्शंस हैं ये हाइड्रोडायनामिक प्रॉपर्टी रिएक्टर्स की अफेक्ट करते हैं। हाइड्रोडायनामिक्स का मतलब जो वाटर रिलेटेड प्रोसेसेस हैं, है ना। और दो तरह के बैच यूज किए जाते हैं, एक शॉर्ट बैच होता है, एक कंटिन्यूअस बैच होता है। एक शॉर्ट बैच में तो क्या है, एक लिमिटेड अमाउंट को डालते हैं बायोरिएक्टर में और उसका प्रोडक्ट है वो ऑब्टेन कर लेते हैं। कंटिन्यूअस बैच में क्या करते हैं, प्रोडक्ट बनता रहता है, ऊपर से हम जो हमारे रिएक्टेंट्स हैं, जो हमारा रॉ मटेरियल है वो ऐड करते रहते हैं। ठीक है, तो बायोरिएक्टर जो है, जो सबसे कॉमनली यूज किया जाता है सिंपल स्टिर टाइप बायोरिएक्टर, ये इमोबिलाइज एंजाइम को यूज किया करता है जो नॉर्मली लो एक्टिविटी शो करते हैं, बट सबस्ट्रेट सॉल्यूशन जो है उसकी विस्कोसिटी बहुत हाई होती है, बहुत ज़्यादा देखने को मिलती है बेटा। क्लियर? चलें आगे। तो डायग्राम आप साथ में बना देंगे, इसको एक्सप्लेन कर देंगे, आपके थ्री मार्क्स कहीं नहीं गए। क्लियर टू एवरीवन? चलिए, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, वन मार्क में भी आ सकता है, टू मार्क्स में भी आ सकता है और थ्री मार्क्स में भी आ सकता है ये क्वेश्चन बेटा। आपके एनसीईआरटी में क्लियरली दिया हुआ है कि दस ऐसे रिकम्बिनेंट प्रोटीन की लिस्ट बनानी है जो मेडिकल फील्ड में यूज किए जाते हैं और वो थेराप्यूटिक भी है कि नहीं है ये भी आपको बताना है। चलिए, बड़ा आसान सा काम है, एक एक करके इसको डिस्कस करते हैं। सबसे पहला इंसुलिन, ठीक है, टाइप वन डायबिटीज जिसको डायबिटीज मेलिटस भी कहा जाता है, उसको ट्रीट करने के लिए यूज कर सकते हैं। ठीक है, तो थेराप्यूटिक हो गई। DNA is enzyme cystic fibrosis को ट्रीट करने के लिए यूज किया जाता है। इंटरफेरोन्स हेपेटाइटिस सी के ट्रीटमेंट के लिए यूज किया जाता है जो कि क्रोनिक हो जाती है। बोवाइन ग्रोथ हार्मोन है। इंटरफेरोन अल्फा था यहाँ पे, यहाँ पे इंटरफेरोन बीटा हो गया, स्क्लेरोसिस की ट्रीटमेंट के लिए यूज किया जाता है। उसके बाद ब्लड क्लोटिंग फैक्टर्स हो गए सेवन एंड नाइन जो हीमोफीलिया ए और हीमोफीलिया बी के ट्रीटमेंट के लिए यूज करते हैं। और ग्रोथ हार्मोन, नाम से ही पता चल रहा है ग्रोथ हार्मोन है तो ग्रोथ में हेल्प करेगा। एंटीथ्रोम्बिन थ्री ब्लड क्लोटिंग को यूज करता है। तो देखिए तीन तो इसमें क्लोटिंग फैक्टर ही हो गए, third seven and nine. Tissue plasminogen activator जिसको टी पी ए बी कहा जाता है, जो सीरियस मायोकार्डियल इंफार्क्शंस होते हैं उनके ट्रीटमेंट के लिए बेटा इसको यूज किया जाता है, तो बहुत बहुत इफेक्टिव है। तो ये दस दस की लिस्ट है, थेरेपेटिक यूजेज हो गए सारे के सारे। एक नंबर में पूछ सकते हैं, दो नंबर में कोई चार का यूज पूछ सकता है, या इसको टेबुलर फॉर्म में पूछ सकते हैं, column A and column B के फॉर्म में पूछा जा सकता है, है ना, कि इधर दे दिया डीएनए दे दिया, इधर दे दिया इंटरफेरोन बी दे दिया, यहाँ पे एक्स लिख दिया, इधर दे दिया ग्रोथ फैक्टर। इस तरह से मैं को ए बी कॉलम के फॉर्म में भी पूछा जा सकता है इसको। तो आपको अगर क्लियर कट है चीज़ें तो किसी भी फॉर्म में पूछ लिया जाए, या फिर which one of the following which one of the following is correct और इनकरेक्ट के फॉर्म में पूछ सकते हैं। ठीक है, तो आपको बड़ा प्रिसाइजली इसको आंसर करना है।
Do eukaryotic cells और do eukaryotic organisms have restriction endonucleases? आपको क्या लगता है, अभी तक क्या पता था आपको? नहीं, यूकैरियोटिक सेल में रेस्ट्रिक्शन एंजाइम नहीं होता, एंडोन्यूक्लियस नहीं होता, क्योंकि डीएनए का जो, सॉरी, जो यूकैरियोटिक का, यूकैरियोट्स का जो डीएनए है वो हाईली मिथाइलेटेड होता है। ये देखिए, उसमें मॉडिफिकेशन सिस्टम होता है, एंजाइम मॉडिफिकेशन सिस्टम होता है, जिसकी वजह से वो मिथाइलेटेड हो जाता है और उसको प्रोटेक्शन मिल जाती है from the action of restriction enzyme. DNA को प्रोटेक्ट करके रखता है, ठीक है। और क्योंकि ये एंजाइम प्रोकैरियोटिक सेल में प्रेजेंट होते हैं तो वायरस का जो अटैक होता है डीएनए पे, उससे वो उसको प्रिवेंट करने में हेल्प करते हैं। यूकैरियोटिक सेल्स में मिथाइलेशन की वजह से वो प्रोटेक्ट, प्रोटेक्ट रहता है, लेकिन आरएनए में मिथाइलेशन ना होके ये रिस्ट्रिक्शन एंजाइम्स उसका हमें हेल्प करते हैं सेल्स की, ठीक है। चलें आगे, चलिए। बिसाइड एरिएशन, देखिए बायोरिएक्टर का ये थर्ड क्वेश्चन है I think. Beside aeration and mixing property, what other advantage do stirred tank bioreactor have over over shake flask? देखिए एजिटेटर सिस्टम होता है जो प्रॉपर मिक्सिंग करवा देता है, उसके लिए एजिटेशन ऑक्सीजन डिलीवरी सिस्टम होता है जो इंश्योर करता है कि सफिशिएंट एंड प्रॉपर अमाउंट में ऑक्सीजन वहाँ पे सप्लाई हो। टेम्परेचर कंट्रोल सिस्टम होता है कि जो रिक्वायर्ड टेम्परेचर है वो मेंटेन रहे। PH control, fermentation contamination free है क्योंकि कोई हैंड टच नहीं किए जाते। और जो सैम्पलिंग पोर्ट है वो स्मॉल वॉल्यूम के कल्चर को भी पीरियडिकली विड्रॉ करते रहते हैं, जिससे ओवर क्राउडिंग नहीं होती। तो इस वजह से जो स्टील टैंक बायोरिएक्टर्स हैं वो प्रेफर किए जाते हैं शेक फ्लास्क के कंपैरिजन में। क्लियर बच्चों? तो बायोरिएक्टर्स इस बार बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, डायग्राम भी इंपॉर्टेंट है, दोनों टाइप हैं, क्यों यूज किया जाता है, क्या एडवांटेजेस हैं, सब कॉमनली कौन सा यूज किया जाता है, ये सारा आपको याद होना चाहिए। मियोसिस को रिकॉल करना है आपको और आपको बताना है किस स्टेज पे रिकॉम्बिनेंट डीएनए बनता है, आर डीएनए की फॉर्मेशन मियोसिस में किस स्टेज पे होती है। जो प्रोफेज वन है, प्रोफेज वन में पांच सब स्टेजेस होती हैं, अगर आपको याद है तो फटाफट कमेंट सेक्शन में लिखिए। लेप्टोटीन, लेप्टोटीन होता है, zygotene, pachytene, diplotene and diakinesis, and diakinesis. ये पांच सब स्टेजेस होती हैं प्रोफेज वन में। इसमें ये जो थर्ड स्टेज है पकाइटीन स्टेज, यहाँ पे रिकॉम्बिनेंट डीएनए फॉर्म किया जाता है, उसकी फॉर्मेशन होती है। जो होमोलोगस क्रोमोसोम्स हैं they come close and share the segments, जिसको हम रिकॉम्बिनेशन कहते हैं, ठीक है ना। कम टुगेदर, क्रॉसिंग ओवर हो जाती है एंड एक्सचेंज देयर सेगमेंट. तो क्रॉसिंग ओवर की डेफिनेशन ही ये है, अगर आपको याद हो, what is crossing over? Exchange of segment between non sister chromatids, exchange of segment between non sister chromatids of homologous pair of chromosomes. Non sister chromatids कौन सी होगी?
ये, ये दोनों एक क्रोमोसोम के दोनों क्रोमेटिड्स सिस्टर क्रोमेटिड, अब ये दोनों क्या कहलाएंगे, नॉन सिस्टर हो गए ना ये, तो इन दोनों के बीच में सेगमेंट का अगर एक्सचेंज होता है तो उसको हम क्या कहते हैं, crossing over. Exchange of segment between non sister chromatids of homologous pair of chromosome या होमोलोगस क्रोमोसोम, उसको हम कह देते हैं बच्चों क्रॉसिंग ओवर। तो इस स्टेज पे, पकाइटिन स्टेज पे ये प्रोसेस होती है। पकाइटिन होती क्या है, ये देखिए होमोलोगस क्रोमोसोम है वो इतने ज़्यादा पास पास आ जाते हैं कि साइनेप्स फॉर्मेशन हो जाता है। जो होमोलोगस क्रोमोसोम है वो टेट्राड बना देंगे, चार, एक, एक क्रोमोसोम में दो क्रोमेटिड थी, दो की चार हो गई तो टेट्राड फॉर्मेशन हो गई, चार क्रोमेटिड्स हो गई। लेकिन ये तब तक ऑब्जर्व नहीं होगा जब तक कि जो साइनेप्स क्रोमोसोम है वो पकाइटिन में जाके कंडेंसेशन शो नहीं करेंगे। ठीक है बच्चों, तो ये प्रोसेस होती है। चलिए आगे चलते हैं। Okay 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 okay, चलिए चलिए अब आपको अच्छा discuss with your teacher and find out how to differentiate between DNA and RNA. ये आपने इलेवंथ क्लास या टेंथ क्लास में भी पढ़ा है, तो बेसिक डिफरेंस होता है डीएनए और आरएनए का। इसको देखिए, जो हमारा न्यूक्लियोटाइड है वो तीन चीज़ों से मिलकर बना होता है, nitrogenous base plus sugar plus phosphate, है ना। इसमें से फॉस्फेट अगर हम हटा देते हैं तो उसको हम न्यूक्लियोसाइड कह देते हैं। अब ये जो शुगर है ये दो टाइप की होती है, ribose and deoxyribose, ribose and deoxyribose. तो अगर डीऑक्सीराइबोज शुगर है तो डीएनए हो जाएगा, अगर राइबोज शुगर है तो वो आरएनए हो जाएगा। ठीक, नाइट्रोजनस बेसिस का डिफरेंस होता है, इसमें एडेनिन, ग्वानिन, थायमिन और साइटोसिन होते हैं। इसमें एडेनिन, ग्वानिन, साइटोसिन तो होते हैं, लेकिन थायमिन की जगह क्या आ जाता है, यूरेसिल आ जाता है। ठीक है, डीएनए होता है double stranded, DNA double stranded structure होती है, आरएनए नॉर्मली सिंगल स्ट्रैंडेड होता है। तो ये बेसिक डिफरेंसेस हो गए बेटा डीएनए और आरएनए के। बात समझ आई आपको? बहुत अच्छी बात है। चलिए आगे चलते हैं थोड़ा सा और नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। टॉप फिफ्टीन क्वेश्चन ही बताऊंगा आपको, ठीक है। टॉप फिफ्टीन क्वेश्चन है इस चैप्टर से। फिर से मेरे साथ ही आपको डिस्कस करना है और डिफरेंशिएट करना है एक्सोन्यूक्लियस और एंडोन्यूक्लियस को। एक्सो का मतलब होता है आउटसाइड, एंडो का मतलब है इनसाइड। ये एक तो बेसिक सा फर्क आपको पता होना चाहिए। तो एक्सो जो है एंड्स पे कट करेगा, एंडो है सेगमेंट्स के बीच में कट करेगा। ठीक है, तो एक से ब्लंट एंड प्रोड्यूस होंगे, दूसरे से कोहेसिव एंड प्रोड्यूस होंगे। कैसे होंगे देखिए बताता हूं। देखिए पहले फंक्शन की बात, exo cleave DNA sequence non specific in function, end पे कट करता है। क्लीविंग स्पॉट क्या हो गया, फ्री टर्मिनल न्यूक्लियोटाइड सीक्वेंस, कि अगर ये डीएनए सीक्वेंस है फाइव प्राइम टू थ्री प्राइम और ये थ्री प्राइम टू फाइव प्राइम, तो एंड्स पे यहाँ पे कट करेगा तो क्या हो गया, एक्सोन्यूक्लियस। लेकिन अगर यहाँ पे एसिमेट्रिकल कट करता है डीएनए स्ट्रैंड्स के बीच में तो वो हो गया एंडोन्यूक्लियस। ठीक है, तो इससे बनेंगे बेटा स्टिकी एंड्स, इससे प्रोड्यूस होंगे स्टिकी एंड्स, जबकि इससे प्रोड्यूस होंगे ब्लंट एंड। इस तरह से एसिमेट्रिक कट प्रोड्यूस होंगे। ठीक है, ये डिफेंसिव प्रॉपर्टीज नहीं होती एंटीजन्स के अगेंस्ट, इसमें डिफेंसिव प्रॉपर्टी होती है या कह सकते हैं एंटीबॉडी प्रॉपर्टीज होती है इनमें against entry of antigens. Examples की बात करें तो इसमें एक्सोन्यूक्लियस वन दे सकते हैं आप, इसमें इको आर वाई वन दे सकते हैं। ऑलरेडी इको आर वाई वन की हमने फंक्शनिंग देखी तीन स्टेप में कैसे होता है, ठीक है बच्चों। चलिए अब आज का लास्ट क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। Copy number of plasmid vector and yield of recombinant protein produce related to each other. देखो कॉपी नंबर डायरेक्टली रिलेटेड होता है बच्चों, किससे? Copy number of plasmid vector is directly related to amount of yield of recombinant protein produce. जितना ज्यादा कॉपी नंबर होगा, जितना ज्यादा कॉपी नंबर होगा वेक्टर प्लाज्मिड का, उतने ही ज्यादा जीन का नंबर होगा। और नेचुरल सी बात है, जब जीन ज्यादा अमाउंट में है तो जो प्रोटीन है, रिकॉम्बिनेंट प्रोटीन जो प्रोड्यूस हो रहा है वो भी ज्यादा अमाउंट में प्रोड्यूस होगा। इसमें तो कोई कंफ्यूजन वाली बात नहीं है, है ना बेटा। तो ये पंद्रह टॉप मोस्ट क्वेश्चंस हैं इस चैप्टर के, जिससे बाहर कुछ नहीं आने वाला। एक ही क्वेश्चन मैंने आपको डिटेल में डिस्क्राइब कर दिया है। अगर फिर भी कोई आपको कंफ्यूजन है तो हमेशा की तरह मैं जो आपको रिक्वेस्ट करता हूं ये करना है आपको, BioNEETi पर आकर अपने कमेंट सेक्शन में पूछ लेना है। बेटा इतने एफर्ट्स मैं आपके लिए कर रहा हूं, आपका रेस्पॉन्स बहुत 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 जरूरी है, आपके डाउट्स क्लियर होना बहुत जरूरी है। तो आप चाहे दस बार एक चीज़ को पूछिए, जब तक आपके दिमाग में वो चीज़ क्लियर ना हो आप उसको पूछिए। समझ में आ गई बात है? बहुत ज़्यादा टाइम आपके पास नहीं है, लेकिन बहुत कम टाइम भी नहीं है। एक महीना बहुत होता है, पूरी जी जान लगा दीजिए आप, है ना। पूरा शेड्यूल मैंने आपको बता दिया है। थर्टीन चैप्टर्स हैं, थ्री डेज मीन्स थ्री पार्ट्स हैं एक चैप्टर के, थर्टी मिनट्स मैक्सिमम है। तो आप ये मान के चलिए नाइन्टी मिनट से लेके हंड्रेड मिनट में आप एक चैप्टर कंप्लीट कर लेंगे with MCQ, sorry with PYQs and important questions. One shot तो है ही है। तो आपको दो घंटे रोज के देने हैं अपने आप को बायोलॉजी के लिए, and I can ensure seventy out of seventy आप गेट कर सकते हैं, क्योंकि लास्ट में हम Unit wise और फुल सिलेबस के प्रैक्टिस पेपर भी सोल्व करेंगे। ठीक है बेटा, पढ़ते रहिए, अपने डाउट पूछते रहिए। गुड लक।